हिंदी टीवी सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है में ड्रामा कभी खत्म नहीं होता। बीते एपिसोड में देखने के लिए मिला था कि अभिरा होटल का बिल भरती है और कंगाल हो जाती है। घर जाकर वे काफी रोती है, अपनी माँ को याद करती है और इसी बीच जब उसे भूख लगती है तो वह बाहर खाने के लिए जाती है। वह भटकते भटकते उस जगह पहुंच जाती है जहां अरमान गरीब लोगों को खाना देने आता है और यहां पर अरमान उसे देख लेता है। अभिरा को देखकर अरमान चौंक जाता है। आज की एपिसोड में आप देखेंगे कि अभिरा के प्यार और सच के बारे में अभी तक अरमान को कोई जानकारी नहीं है और इसलिए वह अभिरा को गलत समझता है। जल्द ही हम रूही को इस बात का फायदा उठाते हुए देखने वाले हैं, जिसके बाद दादी सा किसी भी कीमत पर अरमान और रूही की शादी कराने का फैसला करती है। वहीं मनीष स्वर्णा की शादी की सालगिरह की पार्टी की तैयारी में अरमान रूही की मदद करता है। इस पार्टी में मनीष दादी सा के फैसले का विरोध करता है, लेकिन बाद में वे अरमान और रूही की सगाई करा देता है। यह देखकर अभिरा का दिल टूट जाता है और वहां से चली जाती है। अभिरा के पास खाने के लिए हंसे भी नहीं होते हैं। ऐसे में अब कहानी नया मोड़ लेने वाली है। ये रिश्ता क्या कहलाता है में बिछड़े रिश्तों का फिर से मिलन होने वाला है। सीरियल में आगे देखने के लिए मिलेगा कि अभिरा को कहीं भी नौकरी नहीं मिलती है, क्योंकि संजय बंसल उसे जॉब देने से मना कर देता है। राजन शाही के ये रिश्ता क्या कहलाता है कि अपकमिंग एपिसोड में हम देखेंगे कि अभिरा को एहसास होगा कि संजय उसे वकील नहीं बनने देगा और इसलिए वह कमाई के लिए एक वेडिंग प्लानर कंपनी में शामिल होने का फैसला करेगी। हालांकि वेडिंग प्लानर बनाने के बाद वे अरमान और रूही की शादी को संभालेंगे। अभिरा के वेडिंग प्लानर बनाते ही उसे अरमान और रूही के लिए काम करना होगा। हम आगे देखेंगे कि उनके संगीत समारोह के दौरान अभिरा को भी डांस करना पड़ता है। वह संगीत के दौरान अक्षरा का गाना गाएंगी, जिससे गोयनका और रूही हैरान रह जाएंगे। जल्द ही मनीष को पता चल जाएगा कि अभिरा अक्षरा और अभिनव की बेटी है। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि क्या इस खुलासे से अरमान और रूही की शादी रुकेगी या नहीं।